तो दूस्तो आज की इस मूवी में आप देखने वाले हो एक ऐसे सन की हवसी प्राडी को जो अपनी ही एक्स को अपने घर में कैद करके रख लेता है बस उसे अपने लॉलीपॉप से मनजन कराने के लिए क्योंकि वो उसे खुश से दे नहीं रही थी तो ऐसे में वो जबर्दस्ती उसे बजाने के लिए उसे अपने ही घर में बंद करके रख लेता है तो इसके बाद क्या-क्या, कहा-कहा कैसे-कैसे, क्यों-кіों किस-किस position में होता है ये सब तुम आज की इस movie में देखने वाले हो तो चलिए जाधा देर ना करते हुए हम movie को start करते हैं पर उससे पहले Guru हमारे telegram channel को ज़रूर join कर लीजेगा क्योंकि वहाँ पर हमने एक और नया चैनल बनाया है जहाँ पर भाई साब हम बिल्कुल तगडी तगडी मतलब भाई साब हाई लेवल वाली www.gapagap.com पे जो मिलती है उनसे भी प्रो लेवल वाली मुवीज को explain कर रहे हैं और मैं बिल्कुल damn sure हो गुरू कि तुम्हें वो मुवीज 100% लिख के ले लो पक्का पसंद आएंगी आप चाहो तो भले ही उस चैनल को join मत करो बस एक बार विजिट करके ही देख लेना मेरे भाई अगर तुम्हें मुवीज ना पसंद आए तो कहना लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है तो एक बार चाहो तो विजिट कर सकते हो वरना कोई बात इच्च नहीं हाँ तो मुवी का नाम है बॉक्सिंग है लेना और ये रिलीज़ वी थी यर 1993 में तो मुवी स्टार्ट होती है और हमें दिखाया जाता है छोटूनिक यहाँ पर वो अपनी मॉम को छुप करके देख रहा है और भाई साम वो ये चीज नोटिस करता है कि उसकी जो मॉम है वो हर बार एक नए बंदे को घर पर लेकर आती है और उन दोनों के रूम में जाते ही अचानक से तरह तरह की चीखे निकलना स्टार्ट हो जाती है बच्चा छोटा सा है तो उसे समझ में नहीं यादा कि आखेर ये क्या होता है और ये चमतकार रोज रोज क्यों होता है धिरे धिरे जब वो बड़ा होता है तो उसे ये सारी ग्यान की बाते पलने पड़ जाती है और यहाँ पर हम देखते हैं अगले सीन में किर्निक बड़ा हो गया है और अब वो एक अच्छा खासा डॉक्टर बन गया है पर अभी अभी ही उसकी मॉम की डेथ हो गई है जिसके फ्यूनरल के बाद वो सीधा वापस आता है अपनी मॉम की प्रॉपर्टी पर जो की काफी सही थी और अब वो पूरी की पूरी उसकी नाम हो गई है खैर अगले सीन में हम उसे देख पाते हैं एक रेस्टरॉण में रेस्टरॉण क्या बार लग रहा है बार टाइप का जो भी है यह वहाँ पर हम देख पाते हैं और ये देखर के भाई साब निक भी वहीं पर अपना कच्छा भीगा देते हैं यहाँ पर हम देख पाते हैं उसकी वाइफ को जी हाँ गुरू चच्चा कुछ जादा ही बड़े वाले रसिया है इनके पास खुद की वो भी सगी वाइफ है तब भी इन्हें अपनी एक्स के अंदर कामा सूतरा की पोजिशन दिखाई दे रहे हैं खैर अभी अभी चच्चा बिर्यानी देख कर आए हैं तो ऐसे में उन्हें अपनी बीवी अर्थात घर का दाल चावल पसंद नहीं आ रहा था तो वो चले जाते हैं जॉगिंग करने बाहर और यहीं पर दोड़ते दोड़ते उन्हें उसकी ही एक्स हैलेना की कार दिखाई देती है उसे समझ में आ जाता है कि आज बास हैलेना भी कहीं पर होगी तो वो उसके सामने वाले ही घर में पेड़ पर चड़ जाता है भाई तेरा अब प्यार में पढ़ गया है लेमड़ा थेमड़ा अदगलसुन पूदिना जो भी एक इश्क का मारा आश्रीक बोलता है वही ग्यान की बाते यहाँ पर यह भी पिलने लग जाते हैं लेकिन दूसरी तरफ हम हेलेना को देख पाते हैं जिसका जो गैलेना है वो भर पा रहा है तो इस वज़े से लेना उसे धर गरी आती है और समझाते हुए कहती है कि बस तुम बाते ही पेल सकते हो तो यह सुनकर के रे के भी इगो में लग जाता है और भाई साब वो भी उसे धर गरी आने लगता है जिसके बाद इन दोनों की लड़ा ही हो जाती है औ और यहां पर जानबूच करके हेलेना को तेल लगा कर किसी तरह से अपनी पाइटी में इन्वाइट कर लेता है। जिसके बाद वो पाइटी में उसके आगी पीछे लबल-लबर करने लगता है और इस चीज़ को उसका फ्रेंड नोटिस कर लेता है। जिसके बाद हेलेना को देख करके उसके फ्रेंड का दिल गार्डन गार्डन होने लगता है और वो डिसाइड करता है कि अब तो वो हेलेन का गैलन अपने ही पाइप से भरेगा। जिसके लिए वो Nick को साइड करके खुद ही Helena के तेल लगाने लग जाता है जिसके बाद Helena उसके फ्रेंड के साथ वहीं पर एक फाउंटेन में पता ने भाईया जी कोई पार्टी में जाता है तो फाउंटेन में कहीं से रहा सकता है हमें समझ नहीं आता यहां पार्ट में जाते हैं तो फट के हाथ में आ जाती है एक तो चार्सो चारी सूर्ट का करेंड और दूसरा आसपास के लोग जब पार्टी खतम होती है तो वो उसके फ्रेंड को ले करके शायद ओई वो निकल जाती है यहां पर निक की वाइफ उस समय तो कुछ नहीं कहती पर जब पार्टी खतम होती है तब निक को धर गरी आना स्टार्ट करती है क्योंकि भाईया जी उसे समझ में आ गया था कि निक का जो मुन्नू है वो हेलेना की चुन्नी को देख करके अब एक्साइट होना स्टार्ट हो गया है उसके लिए तो पहले वो उस धरगरी आती है और फिर वहाँ से सीधा निकल जाती है हर नारी की तरह माई के तब ही उन्हें हेलेना का कॉल आता है और वो उसे बताती है कि कल मुझे ये कंट्री छोड़ करके बाहर जाना है और गलती से मेरा वालेट तुम्हारे घर पे छूट गया है उसके अंदर मेरा एड्रेस कार्ट पासपर्ट बगरा है तो प्लीज कल सुभ्या करके तुम अब भया जी हेलेना की फटी बड़ी है क्योंकि वो इंपोर्टेंट भी है तो ऐसे में कहती है कि चलो ठीक है मैं तुम्हारे घर चलती हूं और यहां पर घर ले जा करके निक उसे खाना खाने के लिए उपर करता है इसके साथ साथ वो उसे गान के कुछ रैप पिलता है ज करता हूँ खड़ा खड़ा अब घोड़े पे चड़ेगी क्या बंटू थी आजा बजा दू मैं तेरी लॉड़ों कुछ ना भाव क्यों तेरी क्यों लगाते वो तेरे को डाउन में पेरी अब तु पूरी कर दे मनत मेरी काम बहुत वीडियो आती हर वीक टाइम नहीं पर पर भी हर बंदी की निकल वाओं चीक हात बकड और अंदर घुसा करती जो तू अकेले में वो तू करके दिखा सुने में आया है नौन स्टॉप आच बार तो चल ले लेना एक बार भाई साब ही रैप सुन करके हेलेना को एक सेकेंड में समझ भी आ जाता है कि निक ने ये सब कुछ जानबूच कर किया है तो इस पर वो उसे पहले तो धरगरी आती है और फिर वहां से जाने लगती है पर रास्ते में उसका एकसिडेंट हो जाता है और निक जो की एक डॉक से पूस्ती है कि आखिरकार उस दिन हुआ क्या था जिस पर निक उसे सब कुछ बताता है भाई साब उस बंदे ने जान भूच कर एकसिडेंट करवाय था और यहां पर उसके पैर काटने की कोई दरूरत भी नहीं थी उसने जान भूच करके हेलेना के पैर काटे ताकि वो क जदा हड हो जाता है वो उसे पहले तो धर कर याता है और फिर उसे कोपचे में ले जाकर के उसके हाथों को भी हटा देता है अब भाई साब हेलेना के अंदर बस उसने उसके ही हवस के काम को पूरा करने वाली चीज़ों को छोड़ा था बाकि सभी चीज़े तो उसने निक प्रती है और जम करके उसकी सेवा करने लगती है निक को यहां पर उसकी वाइब के साथ गपागप करने के काड़ी माईले जीनी देती जहांपर उसकी वाइब जिस वज़े से वो गुस्ते में वहां से फिर चली जाती है। जिसके तुरंद बार निक एक 300 रुपय वाली को कॉल करता है और अपने घर में बुलाता है। जिसके बाद हेलेना के सामने ही वो पल्टा पल्टा करके लेने लगता है। हेलेना भी भाई साब ये देखने के बाद बिल्गुल आस्मान में चड़ जाती है और वो निक से बोलती है के अरे यार उससे साइट करो और मेरी बचा दो। यहाँ पर निक स्टार्टिंग में तो थोड़ा भाव खाता है पर हेलेना के बार बार इंसिस्ट करने पर वो भी बेचारा कब तक अपने आपको रोगता है। अपने वाइफेंट को ही करी आने लगती है और यहाँ से जाने को बोलती है जिस बज़े से उसका वाइफएट बहां से चला जाता है और फिर हेलेना निक को चीख चीक करके उठाने लगती है जिसके बाद जब निक की आँख खुली तो उसने देखा कि वो तो एक हौस्प लिटल में ही है और ये जो सब कुछ हुआ है वो तो बस उसने सपने में सोचा था तो इसी के साथ ये मुवी यहीं पर एंड हो जाती है चेंज हो चुका है तो अगर अभी तक आपने हमें नयवाले इंस्सेग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और आईडी तो आपको स्क्रीन पर देखी रही है और हाँ चैनल तुमने सब्स्राइब नहीं किया है ब्रो तो ऐसी और प्शाधा तगड़ी तगड़ी वीडियो और कहई नहीं मिलने वाली जो है वो यहीं है तो चैनल सब्स्राइब करो बैल ऐकन प्रेस करो और प्शाधा तगड़ी तगड़ी मूवीस के लिए और हाँ वीडियो को एक चोट़ा सा लाइक कर देना मेरे भाई यही एक Medicare के हैं आपसे बज क्योंकि इस समय रीच की विल्कुल मैया दया हो रखी है तो मेरे भाई ऐसे में अगर आप थोड़ा सा अपना सपोर्ट दिखाओगे तो रीच वापस सही हो सकती है तो प्लीज एक छोटा सा लाइक वांग रहे हैं मुश्कल से एक सकंड लगेगा फ्लीज कर देगा